Welcome back everyone, my name is Sagar and we are back here with another video. So आज है डे 164 हमारी POTD सीरीज़ का। तो चलिए आज का question करते हैं। एंड इसका नाम है स्प्लिट एरे लॉन्ग लार्जेस्ट सम। तो ये गिवन है हार्ड लेवल का question, और अगर आपने Binary Search वाले question practice नहीं करें तो आपको ये हार्ड लगा भी होगा। और जो हमारे पास अभी थोड़े दिन पहले अग्रेसिव काउज वाला question था वो भी इसी कंसेप्ट पे बेस्ड था। तो first of all we are given an array and n and also integer k. तो हमें करना क्या है, split the given array into k sub arrays such that such that the maximum sub array sum achievable out of k sub arrays formed is minimum possible. तो अगर आपको ये नहीं समझ आया तो इसका मतलब है हमको अपने जो गिवन एरे है उसको के सब एरेज में डिवाइड करना है, और जो उसका उससे हमारे पास के सब एरेज होंगे और उसमें लार्जेस्ट सम को हमको मिनिमाइज करना है। तो जैसे कि अगर हम इस एरे को तीन, तीन पार्ट्स में डिवाइड करें, के की वैल्यू तीन है तो फोर को अलग रखेंगे, थ्री और वन को अलग रख लेंगे और टू को अलग रख लेंगे। तो या फिर आप वन टू को भी रख सकते हो और थ्री को भी अलग रख सकते हो। तो हमारे पास मैक्सिमम सम क्या आ गया, हमारे जो तीन सब एरेज बने, ये हमारे पास तीन सब एरे मैक्सिमम सम आ रहा है फोर। तो इसलिए हमको इसको के पॉसिबल सब एरेज में डिवाइड करना है। तो find that possible sub array sum, तो हमको सम रिटर्न कराना है। तो यार ये हमारा Binary Search का question कैसे है, तो इसके अंदर हमको सबसे पहले ये चीज़ पता लगेगी हमको डिवाइड क्या करना है। जैसे हमने अग्रेसिव काउज वाले question में करा था, तो हमको डिवाइड क्या करना है, हमको वो आंसर फाइंड करना है। तो उस आंसर पे हम अपना Binary Search लगाएंगे। सबसे पहले हमारी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जो हमारे पास मिनिमम यहाँ पे आ सकती है किसी भी सम के अंदर, तो वो होगा हमारा मैक्सिमम एलिमेंट। क्योंकि अगर हम मैक्सिमम एलिमेंट को किसी के भी साथ रखेंगे, फोर को वन के साथ रखें और फोर को थ्री के साथ रखें या अलग रखें, तो मिनिमम पॉसिबल वैल्यू तो हमारी फोर आएगी। तो इसलिए हम यहाँ पे लो ले लेंगे, तो वो हमारा क्या होगा, तो पहले इसको हम लूप से चला लेते हैं। Maximum element out of our array, I from array. तो हमारे लो की वैल्यू क्या होगी, math dot max of low and हमारा आई। तो हमारा जो भी पूरे एरे में से मैक्सिमम एलिमेंट होगा वो हमारे पास लोएस्ट वैल्यू हो जाएगी हमारे सब एरे के सम की। और हमारे पास हाईएस्ट वैल्यू क्या होगी, तो हाईएस्ट वैल्यू मतलब हमको एक के की वैल्यू अगर वन होगी तो मतलब हमको एक सब एरे में डिवाइड करना है, तो जो पूरा सम हुआ तो वो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो हाईएस्ट वैल्यू पॉसिबल हमारे पास क्या होगी, इन पूरे का सम। तो हाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस इक्वल टू आई। तो सभी एलिमेंट्स का सम हमारे पास हाई वैल्यू होगी। तो अब हम इसमें Binary Search लगा देंगे, while low is less than equal to high. तो इसके अंदर यार हम करेंगे क्या, सबसे पहले मिड वैल्यू निकाल लेते हैं। तो अगर हमारे पास वैल्यूज ग्रेटर हो रही होती हैं तो हम ये तरीका यूज़ करते हैं low plus high by two लिखने की बजाय, तो ये भी हमारे पास सेम आउटपुट ही देगा। तो इसके बाद हमने करना क्या है यार, हमारे पास मिड वैल्यू आ गई, तो हम सबसे पहले यार निकाल क्या रहे हैं, ये हमने हाई और लो लिया क्या है, तो हमने लिया है हमारे पास आंसर क्या आएगा, तो वो हमने यहाँ पे गेस कर रहे हैं। हम Binary Search से अपना आंसर निकालेंगे। तो ये लो और हाई हमारे पास क्या आएगा, answer, maximum, maximum sum out of our sub arrays. तो वही चीज़ हम यहाँ पे फाइंड करेंगे। हम यहाँ पे एक वो फंक्शन लिख लेंगे जो हमको बताएगा। अ, इसके अंदर हमने क्या करा, हमको लोएस्ट, लोएस्ट हमको क्या बताना है, minimum possible sub array sum बताना है। तो अगर हमारे पास ये पॉसिबल हो गया, पॉसिबल।
अगर ये हमारे पास पॉसिबल हुआ ये मिड वैल्यू के साथ इस एरे के अंदर, तो अगर हमारे पास पॉसिबल हुआ तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये मिड वाला सम। और इसके बाद हम क्या कर देंगे, हाई को मिड माइनस वन, मतलब हमने एक कम करके चेक करना है, तो हमारा हाई का आंसर आ जाएगा, फिर मिड माइनस वन से चेक करेंगे। और एल्स कंडीशन में हमारे पास क्या होगा, low equal to mid plus one. तो अगर हमारा जो मिड है उसके पास आंसर आ गया हमारे पास, तो हम उससे छोटी वैल्यू के लिए चेक करेंगे, क्योंकि हमको मिनिमम पॉसिबल आंसर निकालना है। तो इसके बाद हम लास्ट में रिटर्न करा देंगे आंसर। तो ये इज़ पॉसिबल के अंदर हम क्या करेंगे, तो ये इज़ पॉसिबल हमारे पास जो फंक्शन बनाएंगे इसके अंदर हमने चेक करना है कि हमारे पास ये जो मिड वैल्यू आई है ये हमारे पास मैक्सिमम सम बनेगा हमारे सब एरेज का। तो जो हमारे पास एक से सब एरे बनेंगे उसका हमारे पास मैक्सिमम पॉसिबल सम आएगा। तो हम क्या करेंगे, हम सारे के सारे सब एरेज निकाल लेंगे। जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल है वन टू थ्री फोर, तो हम क्या करेंगे, हमारे मिड की वैल्यू क्या आएगी, फोर और टेन। तो फोर और टेन हमारे पास लो लो और हाई की वैल्यू होगी, तो उसका हमारे पास मिड वैल्यू क्या आएगी, four plus ten by two यानी कि सेवन, तो सेवन आएगी। तो हम क्या कह रहे हैं, मिड की वैल्यू हो गई सेवन, और हम चेक करें कि हम सेवन जिन जिन का सब एरे का सम बना सकते हैं वो हम फाइंड करेंगे। तो सेवन हमारा सम किसका बनेगा, वन ऐड कर सकते हैं, टू ऐड कर सकते हैं, थ्री ऐड कर सकते हैं, ये हमारे पास कितना हो गया। और अगर फोर ऐड करेंगे तो वो हमारे पास आउट ऑफ रेंज हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, एक ये सब एरे बनेगा, एक ये सब एरे बनेगा। तो हमारे पास क्या आ गए, दो सब एरेज आ गए, जिसमें हमारे पास क्या है, जिसमें हमारे पास सम सेवन बन रहा है मैक्सिमम। तो मैक्सिमम सम सेवन बन रहा है, उसके हमारे पास दो सब एरे आ गए। तो क्या ये हमारे पास के की वैल्यू से छोटा है, तो हाँ ये हमारे पास के की वैल्यू से छोटा है, मतलब सात हमारा पॉसिबल आंसर है। तो हम क्या कर रहे हैं, हाई को कर रहे हैं मिड माइनस वन, यानी कि अब हम हम कहाँ से कहाँ तक चेक करेंगे, हमारे मिड की वैल्यू होगी सिक्स। तो अब हमको क्या करना है, अब हमको क्या करना है, फोर और सिक्स के बीच में चेक करना है। फोर हमारी लो वैल्यू और अब सिक्स, तो four plus six by two ये हमारे पास आ गया फाइव। तो हम फाइव के लिए चेक करेंगे अब। तो फाइव के लिए हमारा आंसर क्या आएगा, तो फाइव के लिए हमारा आंसर आएगा ये वन टू थ्री, अगर हम थ्री को भी ऐड कर देंगे तो वो हमारा सिक्स बन जाएगा। तो हमारा एक ये सब एरे और थ्री, और अगर हम फोर को ऐड करेंगे तो वो सेवन बन जाएगा। तो हमारा ग्रेटर देन नहीं होना चाहिए हमारे इसके, ये मिड वैल्यू आई है इससे ग्रेटर नहीं होनी चाहिए। एक ये हो गया, तो तीन सब एरेज बने। क्या ये वैल्यू हमारे पास के से छोटी है या के के इक्वल है, तो हाँ हमारे पास तीन हमारे पास के की वैल्यू से इक्वल है। तो हम कह रहे हैं कि फाइव भी हमारा पॉसिबल आंसर हो सकता है, मैक्सिमम वैल्यू फाइव। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, फोर से फोर, तो अब हमारी ये वाली मिड माइनस वन होगी। तो इसके बाद हमारे पास क्या हो गया, हमारे मिड हमारे लो की वैल्यू हो गई फोर और हाई की वैल्यू हो गई हमारे पास फोर। तो अब हम क्या करेंगे, मिड निकालेंगे, वो भी हमारे पास फोर आया। तो फोर के लिए अब हम एरे के अंदर चेक करेंगे, तो फोर हम सम चेक करेंगे अब। तो सबसे पहले क्या आया, वन टू थ्री, अगर इसको फोर इसको थ्री को ऐड कर देंगे सिक्स हो जाएगा। तो हमारा एक सब एरे ये बन गया, एक थ्री, और अगर हम फोर को ऐड करेंगे तो सेवन बन जाएगा। तो हमारा एक सब एरे ये हो गया और एक सब एरे ये।
तो हमारे पास कितना आ गया, मैक्सिमम सम फोर आ गया। तो हमारे जो मिड की वैल्यू होगी वो हमारे पास आंसर होगी अब, क्योंकि हमारा फोर भी पॉसिबल है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा फोर जब पॉसिबल आंसर आया तो हाई को कर देंगे मिड माइनस वन, यानी कि लो हमारा फोर रहेगा और हाई की वैल्यू थ्री हो जाएगी। तो ये हमारे पास कंडीशन फॉल्स होगी, तो हम इस लूप से अब ब्रेक कर जाएंगे और हमारा आंसर फोर रिटर्न हो जाएगा। तो हमको सारे ऐसे ऐसे सब एरेज निकालने हैं जो हमारे पास पॉसिबल आंसर क्या ला रहे हैं। अ, हमारे पास हमने कोई भी सब एरे निकाला, उसके अंदर हमारे पास सम क्या बनना चाहिए, हमारा सम बनना चाहिए less than equal to mid. तो अगर less than equal to mid बन रहा है तो वो हमारे पास पॉसिबल है। तो हम एक काउंट ले लेंगे कि हमारा एक काउंट सब एरे हो गया, ये हमारा सेकंड सब एरे हो गया, तो हमको काउंट लेके चलना है कि हमारे पास कितने सब एरेज बन रहे हैं इस वाले सम के साथ। तो यही हमारा पॉसिबल आंसर, ये वाला पॉसिबल वाला फंक्शन काम करेगा। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, तो इसके अंदर हम के भी पास करा देते हैं और इसके अंदर हम क्या करेंगे, ये बुलियन रिटर्न कराएगा इज पॉसिबल. तो ये हमारे पास मैक्सिमम सम आ गया, तो मैक्सिमम सम से बड़ी वैल्यू नहीं आना चाहिए हमारे पास। और एक एरे है हमारे पास एंड थर्ड वैल्यू हमारे पास क्या है, के। तो यहाँ पे हमारे पास है के। एंड इसके बाद हमारे पास क्या होगा, एंड इसके बाद हमको क्या लेना है, काउंट लेना है जो हमारा जीरो से स्टार्ट होगा, और एक करंट सम लेना है, करंट सम जो हमारे पास जीरो से स्टार्ट होगा। तो हमको सभी एलिमेंट्स में ट्रेवर्स करना है फ्रॉम एरे। तो हमको करना क्या है, तो सबसे पहले ये देखो हमको करना क्या है, हमने ये वाला सम ऐड करा, पर ऐड करने से पहले हम चेक करेंगे क्या जो हमारा पुराना सम बन के आ रहा है, तो हमारा कुछ पुराना सम आ रहा है, अगर उसमें ये ऐड करने से हमारा वो ग्रेटर देन मिड हो गया तो हम उसको ऐड नहीं करेंगे, हम उसको नया सम कह देंगे कि वो अब नया सब एरे बनेगा। तो हम यही चीज़ चेक करेंगे, if current sum plus I, तो आई हमारे पास एलिमेंट है, अगर ये हमारे पास ग्रेटर हो गया हमारे मैक्सिमम सम से, तो अगर ये हमारे पास ग्रेटर हो गया तो मतलब है जो हमारे पास पीछे एक सब एरे बन रहा है ये हमारे पास सब एरे बन चुका है। तो पीछे जो हमारे पास सम बन रहा था वो हमारे एक सब एरे कंप्लीट हो चुका है, मतलब काउंट प्लस प्लस। एंड साथ साथ इसमें हमारे पास करंट सम की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो अब हमको नया सब एरे बनाना है, तो ये सब एरे हमारा क्रिएट हो चुका है इसलिए हमने काउंट को ऐड कर दिया। अब हमारा यहाँ से नया सब एरे बनना स्टार्ट होगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, करंट सम को आई कह देंगे। तो एल्स कंडीशन में हम आएंगे एंड एल्स कंडीशन में आगे हम क्या कहेंगे, करंट सम में अगर ये हमारे पास कंडीशन फॉल्स है, करंट सम में आई ऐड करने से वो हमारा मैक्स सम से बड़ा नहीं हो रहा, जैसे कि यहाँ पे है हमारे पास, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है वन, तो वन और जीरो को ऐड करने से वो हमारे पास बड़ा हो रहा है नहीं, तो हमने वन को ऐड कर दिया। फिर अगली बार आएंगे हम टू को ऐड कर देंगे क्योंकि वो हमारा फोर से छोटा है, फिर हम थ्री को ऐड नहीं कर सकते क्योंकि वो हमारा सेवन बन जाएगा। तो एक सब एरे यहाँ पे बन गया और अगला सब एरे हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। तो I hope आपको ये लॉजिक समझ आया होगा। इसमें हमने क्या करना है, plus equal to I. And at last हमको लास्ट वाले नंबर के लिए भी चेक करना है, तो हमारा ये चेक हो गया, हमारे पास थ्री, हमारे पास थ्री आ गया। अब इसके बाद हमारे पास फोर की वैल्यू आई, तो हम फोर को चेक कर रहे हैं, तो हम आई की वैल्यू अभी यहाँ पे है, तो हम फोर को चेक कर रहे हैं क्या फोर ऐड करने से हमारे पास यहाँ पे ये वाला सब एरे बड़ा बन जाएगा। तो हाँ अभी हमारे पास बड़ा बन जाएगा, तो यहाँ पे ये वाला सब एरे बन गया और ये वाला अभी हमारे पास करंट सम के अंदर है, तो लास्ट वाले एलिमेंट के लिए भी चेक करना पड़ेगा। If current sum is less than equal to मैक्स सम। तो अगर ये हमारे पास है तो एक काउंट और मिल गया हमको। तो इसमें से हमारे पास कितने सब एरेज आ जाएंगे, वन टू थ्री। तो थ्री थ्री हमारे पास सब एरेज आ गए। और अगर ये हमारे पास पॉसिबल है तो अगर काउंट की value less than equal to K है तो यहाँ से हमारे पास ट्रू रिटर्न होएगा, मतलब हमारे पास पॉसिबल है ये वाले ये वाले मैक्सिमम सम के साथ हमारा सब एरे बनाना। तो I hope आपको ये लॉजिक समझ आया होगा, यहाँ से हम सब एरेज कैसे बना रहे हैं और इसमें हम अपने ऐड और माइनस कैसे कर रहे हैं वैल्यू। तो हम यहाँ पे सब एरे की लेंथ कैसे ले रहे हैं, ये चीज़ आपको मेन पता करनी थी। ओके, ये हमारे पास स्टैटिक आएगा। तो हमारे पास कंपाइलेशन एरर के बाद हमारा कोड एक्सेप्ट हो चुका है और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, n into log of sum, क्योंकि ये हमारा कब तक चल रहा है, लो से हाई तक, जो कि हमारा मैक्सिमम सम हो सकता है। तो बस आज के लिए इतना ही and thank you for watching.